आपको सुलूशन दूंगा जो लोग बेगिनर हैं जो लोग यूज करते हैं लोग यह दिक्कत आते ही आती है अब यह दिक्कत क्या है इसके बारे में आपको बताता हूँ देखे टैली ओपन किया है अब यहां पर होता क्या है कि हम क्रियेट पर जाके एक पार्टी बना लेते हैं जैसे लेजर क्रियेट कर लेते हैं तो यह लेजर पर चलेंगे देखे लेजर दिया हुआ है यहां पर जाएंगे और कोई भी एक क्रेडिटर पार्टी बनाते है ठीक है जैसे माली जी यहां पर लिखता हूँ एक नाम गोरो औ आपको यह पता लगता रहे कि एक रडीटर पार्टी का ग्रूप क्या होगा दिखें यहां साइड में लिस्ट ऑप ग्रूप किया गया है इन्ही ग्रूप में से कोई एक हमें चूज करना है तो यह तो अभ्यास करेंगे उतना ज्यादा अच्छा होगा आपके लिए तो एस संडी क्रेडिटर करना क्रेंगे उसके बात करेंगे उसके बाद हम आगे की बात करेंगे तो इन्होंने एक एक बिल दिया है जिसका सप्लायर हम चारे पर चार्टी करेंगे तो एक चार दो हजार तेइस करेंगे यहां पर यह डिएट हो जाएगी हमारी कहरा है कि डिएट के नौट भी एब अब द करेंट प्रियोड से ज्यादा डेट नहीं होना चीए यह भी परिशानी आपके साथ रहती है तो इसके लिए आपको क्या करना आपको करना ओड़िस करना होगा अब यहां पर यहां पर यहां पर अलग टाइप का है यहां पर आपको जनरली नेम आप आइटम दिखाई पड़ता है तो यहां से आप मोड को चेंज करेंगे यह दिए हुए चेंज मोड यहां पर क्लिक कर दीजे यह आप कंट्रोल के साथ एच प्रेस कर सकते हैं और आइटम इनवाइज सेलेक करके एंटर कर देगा तो यहां आइटम का नेम आने लगेगा ठीक है अब यहां पर वापीस से चल करेंगे और यहां सटा का नेम लेंगे सगार करेंगे इंटर करेंगे और यहां क्रिएट कर लेंगे यूनिट्स का करते हैं यहां पर लिख लिक दिया यह accept हो गया अब यहां पर समस्या यह है कि कितना किलो तो यहां 50 किलो आप चीनी पर्चेस कर लीजिए कितने के रेट से पर्चेस करेंगे 38 रुपे के रेट से तो बेचेंगे तो इससे जादे कही बेचेंगे यह जान रखेगा तब ही तो benefit होगा अब इसी को इतना ही एक ही जो एंट्री है इसको करके accept कराते हैं अब समस्या यहां पर आएगी जब आप payment करने जाते हैं तो सीधा-सीधा यहां पर payment voucher में जाते हैं और यह डबल एंट्री मोड में हमारा payment voucher है यहां पर जाते हैं तो 19-100 रुपे इनको पेमेंट कर देते हैं अगेंस reference आता है यहां पर आप इनको cash में payment करने जाते हैं और यहां पर देखिए यह दिक्कत आ गई आपको 19 100 रुपए negative जाने लगा और कभी कभी आप क्या करते हैं इसको accept भी करा लेंगे तब तो दिक्कत खड़ी हो जाएगी यह तो negative cash आ गया तो रॉंग entry हो गई ना तो यह यहां पर क्या करना है यहां पर एक capital का लेजर लगाना है capital यानि कि वह पूंजी जो आप बिजनेस में लगाते हैं उनसे हम capital बोलते हैं capital का laser बनाईएगा और इसका ग्रूप रहेगा अंडर यह गया अब यहां पर नेगटिव cash हा रहा है यहां पर यह दिखाई दे रही थी वह रेड हाट गया अप तो इस तरीके से adjustment आप कर सकते हैं ठीक है न तो बात समझ में आ गई होगी ठीक है तो अगर कुछ दिक्कत हो तो बताईएगा comment करके ओके thank you for watching this video